दिवाली शिवरात्री पानी सिर्फ फोली पे खराब होता है पॉलूशन सिर्फ दिवाली पे खराब होता है और दूद सिर्फ माशिवरात्री पे खराब होता है इसके अंगेज इसका इमानदरी से जवाब आपने मुझसे बहुत बहुत बहतर दिया था जब हम 19 अपरल की मी यारू के लिए पहली बार मिलेते, तबी भी ये चर्चा होई थी जीतू भाई, जब हम पहली बार तकरीबन देड़ दो मही ने पहले मिलेते, और विवेक भाई से मुलाकात जिंदगी में पहली बार थी, उन्होंने उस दिन ये चीज बोली थी, कि शुवम भाई, ये मीडि पहले महा शिवरात्री पे आदे आदे घंटे, एक एक घंटे के एपिसोड्स बना के चलाते हैं, रोते रहते हैं, देखो देखो दूद की बरबादी, देखो दूद की बरबादी, ये कौन से इनके भगवान है जो इनको दूद पिला रहे हैं, कहां ये पत्थरों में शिवरात्री के दिन भगवान शिवजी के उपर भायवा दूद इनको दिखता है, पर एक जो गव माता कटती है, उसके लिए कभी नहीं बोलते हैं, जो पूरी जिंदगी में कितना दूद देती, एक दिन का दूद और एक गाय का पूरी जिंदगी का दूद, तो वो डिल में खरकर गया उसकि अलावर जैसे पटाकों की बाद जो कि ब्रूट कर देंगे और पुलियो कोई क्थे जो क्हाइव जीर मैंगे statue एक MAX मुल्कों में। इसके भी प्रमान के साथ में वीडियोस हमारे पास में हैं यूट्यूब के सब को हम सर्कूलेट कर देंगे पूरे वीडियोस फैला देंगे वही चैनल्स 31 दिसम्ब के रात पर क्या टालिकास करते हैं दुनिया भर में नए साल का जश्न दुनिया भर में रंगा रंग आतिश बाजी 220 देशों में एक देश की आतिश बाजी तुमें भारी पढ़ रही है एक ही दिन के लिए और 220 मुलकों के आतिश बाटी तुम लाइव दिखा रहे हो ये डबल सेंडर्स है हमें यही अवेरनेस लोगों में लेके आनी है होली पे आपके तो पानी बरबाद हो रहा है मैं फिर से कहूंगा हमें किसी धरम से कोई अलरजी नहीं है लेकिन अगर तुम एक बाप की ओलाद हो मीडिया वालो अगर एक बाप की ओलाद हो मैंने कहा था आज कुछ कुंदग में ऐसे वर्ट्स निगल सकते हैं आप कीजिएगा लेकिन चैलेंज करता हूँ एक बाप की ओलाद हो तो महरम पे बना दो ना अधे घंटे के एपिसोड ये क्यों पांच-पांच साल के बच्चों की चमडी उधरवा गया है ये चला के दिखा दो और बीस तारीक के सुबह जिन्दा उटके दिखा दो मान जाओंगा हमें एलरजी नहीं है जो जिस धरम का पालन कर रहा है बिल्कुल शौंक से करे लेकिन हमारी ये पीडा है हम सताय हुए हैं अपने देश में उस दिन गौरो भाई कहा है गौरो भाई ने बोला था इनके कोई मुस्लिम मित्र है जो की एक दिन इनको बोल रहे थे कि ये भी उसी दिन की बात है जब विवेक भाई ने ये वाला बात बोले थी पहली मीटिंग वाली जब हम उपर बैटाए वेते हैं यहां पर गौरो भाई ने का कि शुमां भाई मुझे तो कहीं पर शरम आती है हमारे मुस्लिम दोस्तियों बोल लेते हैं किसी धरम से ऐलर्जी नहीं है लेकिन हां मीडिया को आईना दिखाने का समय आ गया है और मीडिया ने हमारा जितना भी शोशन किया है उनको सूच समय तो हम आपस लोटाएंगे आसान रास्ता मैंने सेमिनार में बीच में बोला था वो आसान रास्ता है वो हम नहीं इक्तियार करेंगे हम मुश्किल पत्पे चलेंगे